एक serial killer और उसका copycat killer ये दोनों एक दूसरी के सामने आते हैं इन दोनों में एक past है, एक history है जो इस movie की mystery है Hello friends, आज के हमारे movie Our Town ये 2017 की एक Korean mystery thriller movie है ये movie बहुत सारे turns लेती है और जो भी होगा ये हम expect नहीं कर सकते हैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबसे request करना चाहता हूँ अगर आपको वीडियो अच्छा रखता है तो प्लीज इस वीडियो को like और comment जरूर कर दीजेगा इसे channel को बहुत support मिलता है और बिन्ना किसी तरी के इस dangerous सी movie को explain करना start करते है वी स्टार्ट होती है और हम देखते है कि एक security guard को एक लड़की की body टंगी हुई मिली है मैं फिर दिखाय जाता है कि इसी type के अलग-अलग age group में चार murder हो चुके है नेक सिन में हम हमारे main character जिसका नाम है यंग जू इसे gaming parlor में देखते है वहाँ उसकी landlord आई तो जल्दी से वहाँ से भाग गया क्योंकि बहुत दिनों से उसने कुछ भी rent pay नहीं किया था यंग जू एक writer है एक video game की company को वो अपनी script की idea sell करना चाता था पर वो उसमें interested नहीं थे वो कहते है तुमने जो भी लिखा है वो इतना real नहीं है इतना जादा violence नहीं चलता यंग जू गहता है कि आपको इससे real नहीं मिलेगा gaming वालों ने उससे कहा कि तुम्हें क्या पता क्या तुमने किसी आदमी को मारा है यहाँ पर यंग जू के चेहरे पर amusement थी next time में में police meeting दिखाए जाती है यहाँ हमारा और एक main character है इसका नाम है Jason जो भी city में murder हो रहे है इस case का इंचाज Jason ही है उसके boss उसे investigation के बारे में पुछते है पर कुछ भी progress नहीं हुई थी उससे बहुत data जाता है यंग जू पुलिस station में आया था वहाँ से हमें पता चलता है यंग जू और Jason यह एक दूसरे के friends है Jason यंग जू से कहता है ज्यादा drink मत क्या करो इससे तुम्हेरी writing में तुम्हे problem आएगी Jason को अभी अभी promotion मिला था तो यंग जू उसे congratulate करता है नेक सिन में हम देखते है यंग जू murder की जगा पर आया हुआ था वहाँ पर dead body को imagine कर रहा था इसके बाद food stall पर खाना खाते हुए यंग जू एक लड़के से मिलता है इसका नाम है Yui ये दोनों murder के बारे में discuss करते है यंग जू कहता है killer यही कही रहता होगा यंग जू जब घर पर आया तो उसके landlord ने उसके घर को lock कर दिया था वो बेफोन से उसे call लगाता है कहता है कि आपको ऐसा नहीं करना चाहिए था उससे आप बात कर सकती थी वो हमेशा landlord को ignore करता रहता था तो यह सही नहीं था वो फिर food path के बास बेट कर ही drink करता है कुछ बाइकर रस्ते से गुजर रहे थे तो उनमें से एक ने उस पर धुवा डाल दिया यह सब उसके face पर आया था वो बहुत ज़ादा गुसा था और उसने देखा कि रस्ते के side पर एक गाड़ी रुकी हुई है गाड़ी में एक couple make out कर रहे थे इन couple में से आदमी याड़ी से बाहर निकलता है वो रस्ते के side पर toilet कर रहा था तब ही यंग्जू उसके पास आया और उसे मार डाला बाइक पल में से लड़ की बहुत ज़ादा डर चुकी थी यंग्जू फिर इन दोनों को उठा कर एक toilet में लेकर आया बॉयफ्रेंड मर चुका था और गर्ल्फ्रेंड बहुत ही ज़ादा डरी हुई थी यंग्जू से कहता है तुम में क्या talent है वो डर कर ही कहती है कि मैं गाना का सकती हूँ यंग्जू कहता है कि मुझे का कर सुनाओ अगर तुमने अच्छे से गाया तुम्हें में छोड़ दोंगा वो गाना का रही थी तब पीछे जाकर यंग्जू ने उसका गला काट दिया ये सिन खतम होने के बाद हमें पता चलता है ये सब यंग्जू की imagination थी वो writer है रस्ते के सामने गाड़ी आई तो उसने ये सब imagine किया था रात उसने बाहर ही बीता है और अगले दिन वो landlord के पास पहुचा वो उससे कहता है कि आपको rent चाहिए मेरे पास hard disk है जो मैं sell करकर आपको rent दे सकता हूँ ये landlord भी मान गई वो उसके साथ उसके room दगाई वो आसपास देखती है तो कहती है तुमने कितना घटिया घर रखा है वो बहुत कुछ complaint कर रही थी यंग्जो ने देखा कि उसकी family photo तूट चुकी है इस पर वो बहुत ज़्यादा गुसा हो गया उससे बोचता है ये कैसे हुआ landlord कहती है कि चावी बदलने के लिए जो आदमे आया था शायद उसने तोड़ा होगा यंग्जो उससे उची आवाज में बात कर रहा था तो गहती है कि क्या तुमें तमीज नहीं है यंग्जो को और वी ज़्यादा गुसा आ गया उसने उसे मार डाला इस बारा का murder ये एक real murder था उस पर शक ना आये लैंड लेडी के ही पैसे लेकर उसने एक envelope में डाले अपना नाम उस पर लिखा यानि कि पुलिस को लगेगा यंग्जो ने सही से रेंट पे किया था उस पर शक ने आयेगा सीटे में बहुत सारे murder होई रहे थे और murder के बाद body को hang कर दिया जाता था उसी टाइब से यंग्जो अपने लैंड लेडी की body भी हैंक कर कर आता है अब सब को लगेगा कि ये murder भी serial killer नहीं किया हुआ है अगली दिन पुलिस को body भी मिल गई तूटी हुई frame बाई करने के लिए यंग्जो योई की पास आता है योई ये frame ढूंडते हुए यंग्जो को अपने mobile से message करता है कहता है मुझे पता है कि तुम ने ही murder किया है इस message के बाद उसने coat भी डाला हुआ था इसका मतलब क्या था है हमें आगे पता चलेगा यंग्जो इस message से surprise था frame लेकर यहाँ से हो चला गया इसके बाद हम देखते हैं कि योई घर पर आया उसने अपने लिए जो food बनाया था वो उसके dog ने खा लिया गुसा होकर वो dog को मार डालता है land lady की murder की investigation करने के लिए जेसन यंग्जो की building में ही था उसके पास आया और अब यह दोनों हैंग आउट कर रहे हैं जेसन कहता है killer का childhood शायद खटिया होगा इसी वज़े सुए सब चीज़े कर रहा है यंग्जो कहता है कि अगर तुम्हें उसे पकड़ना है तुम्हें उसकी तरह सोचना होगा उसे फिर एक story वो बताता है वो गहता है कि एक funeral पर दो sisters थी वहाँ पर एक आदमी आया जो बड़ी sister को पसंद आ गया देखते ही उसे प्यार हो गया था रात में इसी बड़ी sister को सपना आता है कि अपनी sister को उसने मार डाला है अब यंग्जो जेशिन से बोचता है कि सपना उसे क्यों आया जेशिन गहता है कि शायद हो jealous होगी शायद हो नहीं चाती थे कि वो आदमी उसकी sister को पसंद करे यंग्जो गहता है तुम गलत हो बड़ी sister उस आदमी से funeral पर मिली थी अगर वो अपनी sister को मार डालेगी तो फिर से funeral होगा और उसे मिल पाएगी तो मैं इस तरह से सोचना चाहिए जेशिन को शक है कि जो murder अभी-भी हुआ है वो एक copycat killer का काम है यानि कि real killer ने एक काम नहीं किया था अगले दिन जेशिन अपने senior से बात कर रहा था उसके senior कहते हैं बहुत सालों पहले एक SI murder हुआ था जेशिन को लगता है कि शायद उसका कुछ connection हो सकता है तो जल्दी से इस case के सब files वेगरा निकालता है जेशिन जब investigation की सब files लेकर जा रहा था तो पुलिस station में योई से टकराता है योई एक reporter होने का ढोंग कर रहा था इसके बाद योई जेशिन के desk पर जाकर कुछ dolls रख कर आता है जिस तरह से पुलिस को bodies tie की हुई मिलती है ये dolls भी वेसी की है इसका मदलब है योई हमारा real killer है जेशिन यंग्जू के घर पर आया हुआ था पर यंग्जू कही बाहर था वो उसका PC on करता है उसने उसकी book देखी तो इसमें जो भी murder city में हो रहे है इसका description लिखा हुआ है अब जेशिन को यंग्जू पर strong शक जाता है जब यंग्जू घर पर आया तो जल्दी से जेशिन वहाँ से चला गया जेशिन पुलिस station में आने के पाद योई ने उसके लिए जो dolls रखी थी इन्हें notice करता है वो बहुत ही जादा घुसा हो गया था सबसे बोचता है यहाँ कोन आया था यहाँ तुम्हारा interview लेने के लिए एक generalist आया हुआ था जेशिन जब योई से टकराया था तब उसने उसका face देखा है जेशिन कहता है कि उसका eye card दिखाओ इस eye card पर एक दूसरे reporter का नाम है जो vacation पर गया हुआ है इस card पर fingerprint चेक करने के लिए बोलता है और योई ने already fingerprint मिटा दिये थे land lady की case में एक witness थी वो कहती है कि जब उसका murder हुआ उसके एक दिन पहले और किसी के साथ जगड़ा कर रहे थी यह जगड़ा rain को लेकर था जेशिन का यंगजू पर शक और भी strong हो गया पुलिस ने योई का sketch बनाया हुआ था जगा पर लगा था तो यही उसके सामने खड़ा होता है वो एक आदमी से बोचता है क्या यह मेरे जैसे दिखता है वो आदमी इस पर हस कर चला जाता है जोई को मज़ा आता है यह उसने इस आदमी को फूल बनाया इसके बाद हमें उसके बचपन का सीन दिखता है जोई बहुत ही छोटा था तो उसकी मदर उसे क्लॉजिट में बन कर देती थी नीचे जाकर एक आदमी के साथ इंटिमेट होती थी यह सब आवाजे सुनना योई को पसंद नहीं था जेशिन जो अब करण मर्डर होते है उसे टाइब की एक पुराने मर्डर को भी इन्वेस्टिएट कर रहा था जिस लेडी का मर्डर हुआ था बहुत सारे बिजनेस चला दी थी इसमें उसकी बिल्डिंग्स थी उसका फरनीचर का बिजनेस था जो लोग उसे मनी पेन ही कर पाते थे उन्हें वो बरबात कर दे थी थे पुलिस को लगा था कि उन्हें से किसी ने उसे मार डाला इसी वज़े से केस बन हो चुका था फरनीचर की बिजनेस की बात हुए तो जेशिन को अपनी बच्पन के एक बात याद आई वो बच्पन में यंगजू के साथ हाई स्कूल में था एक दिन उसके घर पर डिनर कर रहा था तब यंगजू के फादर वहाए उन्होंने जेशिन को घर से बाहर निकाल दिया था उनका फरनीचर का बिजनेस था और उनने मनी प्रॉल्म थी एक दिन स्कूल में फाइट होने की वज़े से जेशिन बहुत ही ज़ादा हर्ट हो चुका था वो यंगजू के घर पर आया था यंगजू के फादर ने देखा तो जेशिन को मारने लग गए जेशिन ने भी फाइट बैक किया तो घर में आग लग गई इसे आग में यंगजू के फादर और मदर ये दोनों मर गए थे इस आग लगने का ब्लेम फरनीचर बिजनेस को जो ओन करती थी इसी पर लगा दिया गया था जेशिन को पता चला है उसी ओनर का मर्डर हुआ था उसे यंगजू पर शक है तो उसके घर में वाया बातरूम में जाकर उसने इन्वेस्टिकेशन की तो उसे वहाँ बलड के स्टेंस मिले है उसे शौक लगा ये यंगजू सच में एक किलर है इसके बाद हमें यंगजू का फ्लैश बैक दिखाया जाता है जैसे कि मैं पता है कि जैसे ने जो आग लगाई थी उसमें उसके मदर और फादर मर गए पर ये सब बलेन फरनीचर के बिजनेस को ओन करने वाली लेडी पर आया था यंगजू ने बदला लेने के लिए उस लेडी को मार डाला यही यूई की मदर थी अब इस situation को मैं आपको फिर से explain करता हूँ यंगजू के फादर बहुत ही abusive थे जैसेन और यंगजू के फादर का जगड़ा हो गया accidentally जैसेन से आग लग गई इस आग में यंगजू के मदर और फादर मर गया इस पूरे incident का blame फरनीचर बिजनेस ओन करने वाली लेड़ी पर आया यह जो लेड़ी थी यही योई की मदर थी यंगजू को बदला लेना था तो इस लेड़ी को उसने मार डाला रात में जैसेन यंगजू के पास भोचता है कहता है तुम्हें मुझे कुछ बताना चाहिए ड्रिंग करते करते उसे एक जगह पर ओलेकर आया जैसेन यंगजू को बहुत मारता है पुच्छता है तुमने किया क्यो? यंगजू को मारते मारते ही जैसेन को एक कॉल आया सिटी में दो पूलीस ऑफिसर्स का मर्डर हो चुका है यह murder योई ने किया था Jason ने figure out कर लिया कि यंग्जू real killer नहीं है पर अपनी land lady को उसने मारा हुआ था यंग्जू Jason से कहता है मुझे arrest कर लो Jason कहता है कि सजा अब real serial killer को ही होगी यंग्जू उसका friend है तो उसने उसे छोड़ दिया next scene में हम देखते हैं योई ने यंग्जू को call किया था वो उसे council की meeting में बुलाता है यंग्जू को पता है कि message उसे serial killer ने किया था ये serial killer का message उसने Jason को भी दिखाया हुआ है council की meeting में discussion चल रहा था कि serial killer से बचने के लिए सब लोग पूरी city में पेट्रोल करेंगे ये meeting खत्ब होने के बाद यंग्जू योई का पीछा करता है उसे शक है कि वही एक serial killer है योई के shop के उपर कुछ digits लगाय हुए है या वही digits है जो serial killer के message में थे Jason सब victims का background check करता है victim जिस school में थी यही पर योई भी था Jason ने फिर योई की website देखी और उसे पता चल गया कि वही serial killer है नेकसिन जब हम देखते हैं तो योई एक teenager था उसे एक लड़की बहुत ही पसंद आती थी जिसका नाम था Soyun Soyun का भी murder हो चुका है योई ने Soyun को एक phone दिया था पर वो उसका phone कभी भी उठाती नहीं थी योई उसके घर पर पहुचा तो उसे दरवाजे पर ही रखती है योई कहता है कि मुझे एडलिस घर में बुला भार थंड है मैं कौवे पी सकता हूँ Soyun के साथ उसका boyfriend था जिसका नाम था मैसॉंग मैसॉंग और Soyun ने योई का मजा गोड़ाया और वो अंदर चले गए इस बात को बहुत सारे साल गुजर चुके है अब योई ने Soyun को मार डाला है और वो मैसॉंग के पास पहुचता है उससे पहुचता है क्या तो हम हमारे classmates के contact में हो मैयूंग कहता है कि Soyun मेरी girlfriend थी हम intimate होते थे तो आजीव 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 आवाज निकालती थी योई इस पर उसे कहता है क्या वो मेरी है मैयंग को बहुत embarrassed लगा वो कहता है कि मैसर मजा कर रहा था योई ने एक चाकू लेकर मैयंग को मार डाला उसके कान में कहता है तुम बहुत ही अजीव अजीव आवाज निकालते हो योई को Soyun ने धोका दिया था इसी वज़े से उसने उसे मारा था जो दुसरे murder उसने किये थे वो उन्हीं लड़कियों की थे जो Soyun की तरह दिखती थी अब जब जो Jason को पता है कि योई murderer है तो उसके घर पर वो पहुच आता है सब investigation कर रहा था तब ही योई ने उसे बेहोश कर दिया उसने फिर यंगजू को call लगाया कहा तुमारा friend मेरे पास है आकर उसे लेकर जाओ यंगजू घबरा कर जल्दी से वहाँ पहुचता है योई के घर में उसने blood notice किया घर से बाहर आने के बाद योई कार में था यो कार वो स्टार्ट करता है पर यंगजू उसका पीछा करता रहता है वो उसका पीछा करते करते playground तक आया playground में Jason को लटकाया हुआ है वो भी भी जिन्दा है एक जगा पर बैटकर योई उस पर गन लगाता है इस ताउन में मैं सिर्फ तुमारी वज़े से आया हुआ था यंगजू जल्दी से जाकर जेशन को छुड़वाने की कोशिश कर रहा था पर योई ने जेशन को कोली मार दी वो फिर यंगजू के पास आया उसे वो टीचर बुलाता है कहता है कभी-कभी मैं तुमारी लिए थैंक्फूल होता हो कभी-कभी लगता है तुमसे बदला लिया जाए योई ने अपनी गन यंगजू को दे दी वो चिलाया कि मुझे मार डालो वो उसे मार नहीं सकता था पर योई ने खुट ट्रिगर दबा दिया अब योई यंगजू को थैंक्फूल क्यों था उसने उसे टीचर क्यों बुलाया इसका रीजन हमें पता चलेगा योई के मदर के गुजर जाने के बाद उसे स्कूल में लड़के बुली करते थे उन लड़कों से यंगजू ने उसे बचाया था यंगजू और योई ये दोनों फिर एकी स्कूल में थे यंगजू हमेशा उसका खया लगता था इसलिए योई उसे टीचर बुलाता है योई को पता था कि यंगजू ने उसकी मदर को मारा है क्योंकि यह जब murder हो रहा था तो यही closet में ही था उसने उसे देखा था और इतने सारे साल उससे बदला लेना चाहता था last में उसने यंगजू के हाथ में गन रखकर ही अपने आपको मारा है यानि कि सब murder का इलजाम अब यंगजू पर आएगा फाइनल उसने अपना बदला ले ही लिया इसी तरीके से यह movie end हो जाती है आज कर वीडियो हम यही कतम करते है आपको यह वीडियो चलागा तो ब्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारे movies लेकर आते रहतो तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे बेल लोट्वेशन आइकान दावर में मत भूलेगा फिर से मैं लेंगे और एक नेमोई के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिये